फ्रेंड्स, सबसे पहले तो आप सभी को हैप्पी होली। होली का ये त्यौहार आपके जीवन में खुशियों के सारे रंग भर दे और आने वाला समय आपके लिए मंगलमय हो। और स्टॉक मार्केट में जो हमारा तेजी का वातावरण बना हुआ है ये ऐसा ही लंबा चले ताकि हर कोई कमाए। फ्रेंड्स, जैसा कि मैंने कल आपको कहा था कि बाजार में आज शानदार तेजी का वातावरण बनेगा, तो बिल्कुल वैसा ही हुआ। जो पॉजिटिव रीजन है वो लगातार पॉजिटिव हो रहे हैं और जिस तरह से एफआई का रुझान हमारे बाजार की तरफ सकारात्मक हुआ है, अभी लगता है कि बाजार में आगे भी तेजी जारी रहेगी। और सबसे अच्छी जो बात है कि बहुत सारे जो रीजन जो निगेटिव बने हुए थे वो धीरे धीरे सारे पॉजिटिव बनने लगे। तो उन सारे रीजन को डिस्कस करेंगे जिससे आपको भी समझ में आ जाएगा कि बाजार में अब लंबी तेजी आने वाली है। यहाँ पे जिस अप डाउन हमें देखने को मिला था अब वहाँ पे कमी आ जाएगी और तेजी एक तरफा हो सकती है। तो सारी बातों को जानेंगे इस वीडियो के माध्यम से। दो बड़ी अपडेट निकल कर आई है, उनको भी डिस्कस करेंगे। यानी एक तरह से कहे तो हमारे लिए आने वाला समय बहुत अच्छा होने वाला है, लेकिन कुछ निगेटिव बातें हैं जिसको भी डिस्कस करेंगे और आगे क्या पॉजिटिव संभावना रह सकती है और कौन से स्टॉक पे हमें इस समय दाव लगाना चाहिए। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, सबसे पहले बीएसई सेंसेक्स की बात कर लेते हैं। सुबह शुरुआत हुई शानदार 57,620 पर। आज जो हाई बना वो है 58,095 का, यानी अट्ठावन हज़ार के स्तर को आज छू लिया था सेंसेक्स ने। ये बहुत ही अच्छी बात रही। फिर जो लो बना वो है 57,518 का, कोई बड़ी गिरावट हुई नहीं। अंत में 57,863 पर क्लोजिंग रही। 1047 पॉइंट की हमें तेजी देखने को मिली, करीब 1.84% अप पर था। काफ़ी अच्छी तेजी हमने देखी आज बाजार में। निफ्टी 50 की बात करें तो करीब 17,287 का स्तर देखने को मिला है। 311 पॉइंट की शानदार तेजी, 1.84% ऊपर था निफ्टी 50। अब यहाँ पे सबसे अच्छी बात है कि निफ्टी 50 भी मजबूत सपोर्ट मिल चुका है 17 का, तो यहाँ पे अब तेजी आगे भी जारी रह सकती है। आज निफ्टी 50 में 1.84% की तेजी थी, तो निफ्टी नेक्स्ट 50 में 1.48% की तेजी थी। निफ्टी 100 में 1.79% की तेजी, निफ्टी 200 में 1.73% की अच्छी खासी तेजी देखने को मिली। निफ्टी 500 में 1.66% की तेजी, निफ्टी मिड कैप 50 में 1.42% की तेजी थी और निफ्टी मिड कैप 100 में 1.38% की तेजी देखने को मिली। निफ्टी स्मॉल कैप 100 1.23% अप था और इंडिया वीआईएक्स आज 6.25% डाउन था और जितना ज़्यादा डाउन जाएगा उतना ही बाजार के लिए अच्छा है। निफ्टी मिड कैप 150 की बात करें तो 1.22% की तेजी देखने को मिली। निफ्टी स्मॉल कैप 250 में 1.18% की तेजी थी और निफ्टी मिड स्मॉल 400 में 1.21% की तेजी। तो आप देख लो सारे के सारे निफ्टी कम से कम 1% से ऊपर थे, बहुत ही अच्छा। किसी किसी में करीब 2% के आसपास तेजी हमें देखने को मिली। ओवरऑल सब सेक्टर में शानदार तेजी थी। अब सेक्टर इंडेक्स की बात करें तो निफ्टी बैंक में आज जबरदस्त 1.90% की तेजी देखने को मिली। निफ्टी ऑटो भी बहुत तेजी से दौड़ा, 2.18% की शानदार तेजी।
और निफ्टी फाइनेंशियल सर्विस में भी 2.77 परसेंट की बम्पर तेजी, निफ्टी एफएमसीजी सेक्टर में भी 1.40 परसेंट की तेजी, लेकिन आज निफ्टी आईटी काफ़ी ज़्यादा कमजोर था, 0.24 परसेंट की गिरावट देखने को मिली। निफ्टी मीडिया में 1.13 परसेंट की तेजी थी। निफ्टी मेटल भी काफ़ी दिन के बाद आज दौड़ने लगा, 1.95 परसेंट की शानदार तेजी देखने को मिली। निफ्टी फार्मा में 1.28 परसेंट की तेजी, ये भी काफ़ी दिन से वीक था, इसमें भी खरीदारी शुरू हो चुकी है। निफ्टी पीएसयू बैंक 0.90 परसेंट अप था। Nifty private bank 1.85 percent up. सबसे शानदार रहा निफ्टी रियल्टी, जहाँ पे 3.13 परसेंट की बम्पर तेजी देखने को मिली और निफ्टी रियल्टी कल भी काफ़ी भागा था। बाजार के विनर देखे तो एचडीएफसी निकल के आया, जहाँ पे 5.37 परसेंट की शानदार तेजी देखने को मिली। जेएसडब्ल्यू स्टील में 4.56 परसेंट की तेजी, टाइटन में 4.47 परसेंट की तेजी, एसबीआई लाइफ इंश्योरेंस में 3.94 परसेंट की तेजी देखने को मिली, कोटक महिंद्रा बैंक 3.38 परसेंट अप था। लूजर देखे तो बाजार का इन्फोसिस, जहां पे 1.84 परसेंट की गिरावट देखने को मिली, Cipla 0.69 percent down, IOCL 0.49 percent down, HCL technology में 0.22 परसेंट की गिरावट, कोल इंडिया 0.2 परसेंट की गिरावट। तो यहाँ पे जो विनर तो है बैंकिंग सेक्टर था ही, बाकी जो लूजर है वो आईटी और ऑयल सेक्टर से, इन दो सेक्टर में थोड़ा दबाव दिख रहा है। अब जो अच्छी बात यह है कि 10 ग्राम 24 कैरेट गोल्ड की प्राइस जो है फिलहाल अभी 53,170 पर है, लेकिन कल से थोड़ी सी बढ़ गई है। कल जो प्राइस थी वो 52,955 तक आ चुकी थी, तो वहाँ से थोड़ी सी बढ़त दिख रही है, लेकिन इतनी कोई बड़ी बढ़त नहीं है क्योंकि ऑलरेडी इसने 55,000 के स्तर को छू लिया था। तो अभी गोल्ड कंट्रोल में है, थोड़ी सी गिरावट के बाद थोड़ी सी उछाल तो लाजमी है। सबसे अच्छी जो खबर निकल कर आई है वो है इंडियन रुपीज़ के लिए, यानी डॉलर के सामने रुपीज़ काफ़ी ज़्यादा मजबूत हो गया है, 75.88 के स्तर पे आ चुका है, जहां पे आप देखोगे तो 77 के ऊपर चला गया था ये 7 मार्च को। अब वो वापस धीरे धीरे अपने पुराने स्तर पे आ रहा है, काफ़ी मजबूत हो रहा है इंडियन रुपीज़। ये हमारे लिए बहुत अच्छी बात निकल के आ रही है। इंडियन मार्केट के अलावा इंटरनेशनल मार्केट में भी ज़बरदस्त तेज़ी देखने को मिली। फिलहाल जो अमेरिकन बाजार तो खुलने बाकी है, लेकिन आप देख लो कि नैस्डैक में 3.77 परसेंट की बम्पर तेज़ी थी। रसेल 2000 इंडेक्स की बात करें तो 3.14 परसेंट की ज़बरदस्त तेज़ी और एक्सओआई में 0.42 परसेंट की तेज़ी। तो इंटरनेशनल मार्केट भी काफ़ी अच्छे थे। और ये सारी की सारी जो खुशी निकल के आ रही है वो है फेड मीटिंग से। फेड मीटिंग में जो जिसने जैसे सोचा था कि 0.25 बेसिस पॉइंट की बढ़त की जाएगी, वही बिल्कुल हुआ और ये पहले से सबको पता था, इसलिए यहाँ पे कोई भी इसकी खबर का निगेटिव रुख देखने को नहीं मिला और इस वजह से पॉजिटिव माहौल बना। अब यहाँ पे अगर क्रूड ऑयल की बात करें तो डब्ल्यूटीआई थोड़ा सा आज तेज है, यानी फिर से 100 पे आ चुका है, थोड़ी गिरावट हुई थी, फिलहाल 100 की प्राइस है, 5.67 परसेंट अप पर ट्रेड कर रहा है। और ब्रेंट क्रूड ऑयल की बात करें तो वो फिलहाल 104 पर है, जहाँ पे 6.23 परसेंट की तेजी देखने को मिली है। तो क्रूड ऑयल में थोड़ा सा उछाल है, लेकिन इतना ज़्यादा भी नहीं है, थोड़ा अभी काफ़ी गिर गया था तो थोड़ा सा बढ़त तो होएगी, आने वाले समय में फिर से दबाव आने लगेगा। और यहाँ पे सबसे बड़ी बात है कि जो इंडेक्स बेस्ड बड़े स्टॉक है उसमें आज पूरे के पूरे सारे ग्रीन थे, आपको रेड सिर्फ दो दिखाई देंगे।
एक बड़ी खबर निकल के आ रही है जो कल भी हमने डिस्कस की थी कि जिस तरह से इंडिया ने अब रूस की तरफ से जो तेल लेने की तैयारी कर ली है, तो कच्चा तेल इंडिया खरीदेगा रूस से, ये डील लगभग फाइनल हो चुकी है और इससे इंडियन रुपीज़ और मजबूत होगी और जो हमारा जो इंपोर्ट का बिल है उसमें भी काफ़ी कमी आएगी। तो ये लगभग डील फाइनल होने वाली है। अमेरिका ने अपनी तरफ से थोड़ा सा इसमें नाराज़गी जताई थी, लेकिन ओवरऑल ये हमारे हितों के लिए हमें ज़रूरी है हिंदुस्तान के लिए। और सबसे बड़ी बात यह है कि ये जो डील होगी इसमें डॉलर की जगह पे इंडियन रुपीज़ में डील की जाएगी और इसका भुगतान डॉलर की जगह रूसी जो रूबल है उसमें किया जाएगा। साथ में क्रूड ऑयल को भारतीय पोर्ट तक भेजने की और शिपिंग इंश्योरेंस की सारी जिम्मेदारी रूस उठा रहा है, तो इंडिया को डबल फ़ायदा हो रहा है इसमें। इसमें एक तरफ तो आप देख लो कि सारी की सारी उनकी जवाबदारी रूस ले रहा है, दूसरी तरफ कम प्राइस में मिलने वाला है इंडिया को क्रूड ऑयल और जो भी है कच्चा तेल। तो ये अच्छी बात है इंडिया के लिए और डील ये लगभग फाइनल होने की कगार पर है। अब यहाँ पे सबसे बड़ी बात यह है कि यूएसजे जो फेड मीटिंग की जो रिपोर्ट निकल रही है उसके बाद बाजार में शानदार पॉजिटिव बाउंस बैक दिया और बाजार तेज़ी से भाग रहा है। और अब जो आगे है संभावना क्या बन रही है, तो रेलिगेयर सिक्योरिटीज़ की तरफ से जो कहा जा रहा है अजित मिश्रा का कि अब बाजार में शानदार तेज़ी का तो वातावरण बना हुआ है, लगातार तेज़ी भी आगे है और जो निगेटिव रीजन बने थे उसका अभी वो डिस्काउंट हो चुके हैं। लेकिन फिलहाल जो चीन में कोरोना के मामले बढ़ रहे हैं और जो जियो पॉलिटिकल तनाव जारी है उसका अभी भी टेंशन बाकी है। लेकिन अभी इंडेक्स के ऊपर नज़र डालें तो 17,350 के स्तर के ऊपर टिके रहने में अगर कामयाब रहता है तो फिर 17,500 से लेकर 17,707 का स्तर हमें देखने को मिल सकता है। और अगर गिरावट होती है तो फिर 16,800 से लेकर 17,000 के जोन में सपोर्ट नजर आ रहा है। ये सपोर्ट नहीं टूटना चाहिए तो फिर बाजार पॉजिटिव आगे बढ़ सकता है। कोटक सिक्योरिटी की तरफ से कहा जा रहा है कि फिलहाल टेक्निकल नजरिए से देखें तो निफ्टी के लिए अब सपोर्ट 16,800 से खिसक कर 17,000 पर आ गया, जो एक अच्छी बात है। और निफ्टी 17,000 के ऊपर बना हुआ है, अब इसमें तेज़ी की संभावना बन रही है और आगे इसमें फिर 17,450 और फिर इसके बाद 17,600 का स्तर हमें देखने को मिल सकता है। अगर निफ्टी 17,000 के नीचे फिसलता है तो फिर 16,900 से लेके 16,800 का स्तर भी देखने को मिल सकता है। ये आपको खास ध्यान रखना है। एक तरफ तो हमारा जो इंडियन रुपीज़ है वो मजबूत हो रहा है, गोल्ड की प्राइस काफ़ी नीचे है और ऐसे गोल्ड की प्राइस नीचे रहेगी तो फिर जो इन्वेस्टमेंट है, जो गोल्ड की तरफ जाने का झुकाव है वो होगा नहीं। इस समय जो भी इन्वेस्टमेंट है वो बाजार की तरफ आएगा। और ऑलरेडी हमने कल डिस्कस किया था कि बीएसई में बहुत सारे इन्वेस्टर बढ़ गए, जो आंकड़ा है वो 10 करोड़ को पार कर गया। इसका मतलब ये है कि नए इन्वेस्टर बाजार में आने लगे तो फिर खरीदारी भी बढ़ेगी। और जिस तरह से लोगों का रुझान पॉजिटिव हुआ है, बाजार में जो गिरावट का दौर था वो भी थम गया है। और साथ में रूस से अगर हमें कच्चा तेल मिलेगा कम प्राइस पे तो हमारे यहाँ पे जो प्राइस बढ़ने की जो संभावना थी 20 से 25 रुपये, 15 रुपये ऐसी, वो अब संभावना नहीं रहेगी। तो इससे भी फ़ायदे कुछ बाज़ार को बहुत सारे मिल रहे हैं। तो आने वाले समय में बाज़ार में तेज़ी का दौर ऐसे ही जारी रहेगा। बीच बीच में प्रॉफिट बुकिंग जरूर आएगी। सबसे जो अच्छी खबर निकल के आ रही है, पिछले कई महीनों के बाद एफ अब खरीदार बनने लगे। तो इससे हमें लगता है कि बाजार अब यहाँ से संभल जाएगा और तेज़ी से आगे बढ़ने लगे। तो आप भी इसमें मौके का फ़ायदा उठाए, क्वालिटी स्टॉक में दाव लगाना शुरू कर दे। अच्छे वाले मजबूत स्टॉक फंडामेंटली हो, ऐसे स्टॉक में निवेश करना शुरू कर दे। आने वाले समय आपको बम्पर रिटर्न मिलेगा और ये होली से आगे की शुरुआत आपके लिए अच्छी हो सकती है। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंस एडवाइस से एक बार एडवाइस ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you.